दोस्तों अगर आपका एक पैट सॉप है और आपने पैट सॉप के लिए गूगल एड रन करना चाहते हो तो इस वीडियो में बताने वाला हूं कि कैसे आपको हाई क्वालिटी कॉल्स मिल सकते हैं गूगल के थुरू कैसे प्रॉपर एड सेट अप करना है अपने पैट स्टो करके हम आपके लिए डिजिटर मार्केटिंग से रिलेटिड गूगल एड से रिलेटिड सारी वीडियो उसे चैनल बलबात करते हैं पैट स्टोर के लिए पैट गूमिग के लिए कैसे गूगल एड आपको सेट अप करनी है तो गाईस में एक बिलकुल फ्रैस अकाउंट प पर क्लिक करते हैं. प्लेस न्यू केंपेंग. जैसी ही आप केंपेंपेंग पर क्लिक करोंगे, सबसे पहले आपको अब्जेक्टिब सेलेक्ट करना होगा. मृटिपल अब्जेक्टिब आपको देखने को मिलेंगे. सेल्स, लीड, वेपसाइट राफेक, तिके सर्च लेने के बाद हम थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करते हैं और नेक्ष्ट करते हैं नेक्ष्ट करने के बाद यहाँ पर सबसे पहले website visit, phone call, app downloads आ रहे हैं आप यह पर अपनी website का link दे सकते हो, phone call number यह सब दे सकते हो अभी के लिए मैं कुछ भी नहीं दे रहा हूं, continue करता हूं, अभी मैं ऐसा ही blank रखता हूं यहाँ पर campaign का name देते हैं, pet store, flats, ऐसी मैंने campaign का name दे दिया, continue करते हैं जैसे ही आप continue करोंगे सबसे पहले आपके समने bidding आएगा, multiple type की bidding strategies आपको देखना को मिलेंगी जैसे conversion, clicks, conversion value, like आपको multiple type की bidding strategies देखने को नजबी, अभी के लिए जो bidding strategies लेके चलेंगे, वो हम click लेके चलेंगे और click amount set करेंगे, so मैंने pet store के लिए click amount set करेंगे, so मैंने pet store के लिए click amount set करेंगे 25 के लिए call camping बनाने वाले है, so मैंने यहां पर maximum post पर click, जो हमारे keywords है, उनने पर 25 set कर दिया है, post पर click, अगर आपको idea ना हो, तो google keyword planner, google ads में जाना, google ads में आपको planning में, planning में जाना, tools में जाने के planning में जाना, यहां पर आपको keyword planner में लेगा, इस keyword planner की मदद से आप easily like low CPC और high CPC का idea ले सकते हैं, अभी के लिए मैंने bidding set कर दिया, next करते हैं, next करने के बाद campaign की settings है, campaign की settings में सबसे पहले networks आते हैं, दो तरीके के networks देखने को लेंगे, search network, display networks, तो अभी मैं दोनों networks को uncheck कर देता हूं, search network, display networks पर हमें ad नहीं दिखाना है, क्योंकि हम अपनी ads Google के partner platforms पर नहीं दिखाना हैं, इसलिए मैंने Google के search partner को भी अटा दिया है, display partner क अटा दिया है, हम इस पेसलिए ad दिखा रहा है, Google के search engine result page पर इसलिए मैंने partner platforms अटा दिये हैं, locations पर आने के वाल, location में मैं आप अपनी जो भी जिस भी location पर आपको ad set करना है, वो location हम यहाँ पर set कर देंगे, so मैं Bhopal location के लिए ad run कर रहा हूं, so मैंने Bhopal यहाँ पर set कर दिय और location option में मैं interest रखता हूं, ठीक है presence और interest, Bhopal के बाहर से भी किसी को कुछ order करना रहेगा, तो वो कर सकता है, and then यहाँ पर हम language में all कर देते हैं, okay, and then हम कुछ भी नहीं करेंगे, next करते हैं, next करने के बाद अभी हम इसको skip करते हैं, अब सबसे पहले keyword आता है, keyword में आप pet shop मे मैंने लिख दे, pet grooming, ठीक है, so यहाँ पर get keyword suggestions पर हम click करेंगे, so keywords के सारे ideas यहाँ पर आ जाएंगे, आप यहाँ के यह गई, जो अभी मैंने keyword planner बताया था, बहां से भी आप keywords के ideas ले सकते है, pet grooming, pet grooming near me, pet grooming, cat grooming, dog spa, mobile pet care, pet cleaning, ठीक है, so अभी के लिए example के लिए कुछ keywords मैंने यहा हैं, तो यहाँ पर keyword planner पर आकर, जो भी आपका pet से related, जो भी आपके services हैं, वो आप यहाँ पर type कर सकते हैं, दे सकते हैं keywords में, आगी चलते हैं, इसको हम cancel करते हैं, next करते हैं, next करने के पर एक budget set करेंगे, तो budget set करते हैं, यहाँ पर 700 और परड़ी मैंने एक budget set कर दिया, इसको भी हम next करते हैं, next जैसे ही करेंगे, यहाँ पर campaigns की errors को check करेगा, जैसे ही errors को check करेगा, फिर यहाँ पर publish का option आजाएगा, अगर हमारे ads में कोई error नहीं होगी, publish का option आगया, हम इसको simply publish कर देते हैं, तो मैंने यह ad को simply publish कर दिया, जैसा कि आप देख सकते हैं, लेकिन अभी campaign क अदर ad नहीं बनाया है, अब हम यहाँ पर call ad बनाएंगे, so campaign में जाने का, ads में जाएंगे, create ad पर click करेंगे, call ad पर click करेंगे, ad group बन पर click करेंगे, यहाँ पर country select करेंगे, India, mobile number देंगे, ठीक है, mobile number दे दिया, final URL, verification URL, जो आपकी website का link होगा, वो आप यहाँ पुट करेंगे, so मैं website का link ही ले लेता हूँ, मैंने website का link यहाँ पुट कर दिया, यहाँ पर मैंने type कर दिया, pet shop, ठीक है, मैंने यहाँ पर type कर दिया, pet shop, ठीक है, अब मैं यहाँ पर headline 1, headline 2, description 2, business का name दे दिया है, जैसा कि आप screen पर देख सकते हो, और यह हमारा ad का preview ready हो गया है, अब हम इसक को कर दिया, तो इस तरीके से आपको call and ready करना है, pet store के लिए, अगर आपको हमारे through setup कराना है, तो नीचे देखे बाक्स अंबर में WhatsApp कर सकते हैं, आज की वीडियो तनी रखते हैं, वीडियो अच्छी लिए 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 उब लिए लिए